स्टूडेंट्स कैसे हैं आप सब अमीद आला तला के फजल अकरम से आप सब ठीक होंगे स्टूडेंट्स हमने जो चैप्टर स्टार्ट किया था नमाज जुमा का तारुप और मस्चर्थी एहमियत तो इसमें हमने रीडिंग जो थी वो कंप्लीट कर ले थी चैप्टर को क्लियरली मुकमल अंडर्स्टांड कर लिया था अब हम मूव करते हैं एजिली टॉर्ड्स था एक्सरसाइज अब हम एक्सरसाइज पे पेस नमबर 22 पेस नमबर है 22 एक्सरसाइज पे मूव करते हैं आपको समझा जागी इसके आंसर्स कौन से हैं तो सबसे पहले जो कोंडे हैं वो दिन वे फासल दिन कौन रभ चाल दिन कहा है जी बिलकुल जुम्मे का दिन साटिन कौशें पर क्रते हैं जुम्मे को छोटी ईद की तरह –खा जैता है शुरूरे यह जो questions के answers है यह जो हमने reading की थी chapter की मैं उसमें से आपको डिरेक्टी निशान लगवा देती हूँ आप उसको देखिए अपने books पे निशान लगा सकते हैं तो student इसका जो answer है वो page number एक page आप पीछे move करें page number 20 पे हमने कहा कि जुम्मे का दिन जो है इत के मुतरादिफ की हूँ है तो इसके हमने reading से start किया था कि first line से ही आपने इसका answer लगाना है और आपने यह जो questions के answers मैं आपको book के अंदर से reading से लगवा रही हूँ है इसको आपने बकाइदा अपनी notebook पे solve भी करना है means कि आपने अपनी notebook के जितने भी मैं questions आज़ आपको करवाँगी निशान लगवाँगी आपने इससे neat copy पे last me written form में लिखना है जुम्मे का दिन मुसल्मानों के लिए छोटी एड के मुतरादिफ है इस दिन इमाम साहिब नमाज से पहले खुट्बा देते हैं जिसमें मुसल्मानों के अच्छे कामों की तरगीब और मजभी बातों की तरलीम दी जाती है इस खुट्बे को तवज्ज़ से सुनना चाहिए स्टूडेंट यह आपका question number two का answer यहां पे complete हो गया है अब move करते हैं question number three की तरह question number three क्या है अब इसके बारे में भी हमें पता है अच्छे स्टूडेंट्स आपको question से ही इसके answer का अंदाजा हो गया होगा के अजान के वकत कारुबार के में तरलीक क्या होकम दिया गया है नमाज जुमा की तो इसका answer देखने के लिए page number 20 पे move करते हैं यह जो हमने कुरान पाक के आयत पड़ी थी तर्श्मा मौमिनों जब जुम्ह के दिन की नमाज के लिए अजान दी जाये तो अल्ला की याद यानी नमाज के लिए जल्दी करो और खुरीदफ रोख तर कर दो अगर समझा तो यह तुम्हारे हक में बहतर है पिर जब नमाज हो चुके तो अपनी अपनी राह लो और अल्ला का फजल तलाश करो और अल्ला को बहुत बहुत याद करते रोख ताके निजात पाओ यह कुश्चन नमर थी का आंसर है अब आगे मूफ करते हैं कुश्चन नमर पूर की तरफ किसी खास मजबورी के बगार तीन जुम्मान के लिए मजजित ना आने वालों के बारे में क्या फोधीस है तो इसके बारे में भी हमने पढ़ा था कि तीन अगर लग़ टा जुम्म्ह की नमास दान आके जाए तो उसके बारे में आपसे सलम्ने क्या फर्माया यहां से पेश नमबर 21 पे जहां पे आपका टॉपिक स्टार्ट हो रहा है जुम्ह की दिन नमास के थताम इसकी फिर्स्ट लाइन से आपने यहां से करना है कि हज़र मुअध सलम्ह ने फर्माया कि अगर कोई मुसल्मान किसी खास मजबूरी के ब मुव करते हैं कोईशन नमबर 5 की तरह कोईशन नमबर 5 में क्या है सुरह जुम्ह की सायत का तर्जमा लिए जिसमें जुम्ह की नमास की खास अदाया दी गई है हमने पड़ा कि सुरह जुम्ह की आयत का तर्जमा यह कोईशन नमबर 3 का भी आंसर था और यही स्टूडेंट नमबर 1, 2, 3, 4 और 5 यह सारे questions के answers मैंने आपको clear कर दे हैं कर दी हैं आपने इसको अच्छे तरीके से neat copy पे लिखना है सारे questions को यह आपने लिखना है अगर आपके पास question number 3 यहां पर फिल कर सकते हो तो आपने इसे book पे ही करके मुझे check करवाने है means कि आपने pick send कर देनी है okay student आपने इसको इच्छे तरीके से learn भी करना है okay thank you, Allah Hafiz